तेक शात्रों की तीन दिवसी वार्शी खेलकुद गतिवीधिया भिलाई में प्रारब हुई है जिसमें प्रत्थम दिवस इंडोर खेलों, चेस, कैरम, बैडमिंटन का आईजन किया गया वही दूसरे दिन शनिवार को क्रिकेट प्रजविता का आईजन किया गया जिसमें स्टूडेंट की असोसीशन होती है जिसकी विलाई ब्रांच ने तीन दिवसी एक एन्वल और स्पोर्ट्स फेस्ट बच्चों के लिए कराया है जिसमें कल के दिन इंडोर का रिक्रम कराया गया था जिसमें चैस, कैरम, बैडमिंटन ये आईजन किया गया थे और आज यहा हमारे साथ मौजूद है, मिनेज जैन जी, हज जैन जी, अंकेश सिना जी, गौरव अगरवाल जी, ये पूरा आयोजन का आनद उठाते हो, ये स्टूडेंट्स की एक्टिविटी बहुत ही अच्छी हर साल चलती है, जिसमें एकडेमिक के साथ साथ स्पोर्स और कल्चरल का आयोजन हर साल किया जाता है, उसी कड़ी में इस साल व्रिहत रूप से तीन दिन का मेगा प्रोग्राम किया जा रहा है, जो रहुल बत्रा जी के मालवदशन में और पूरे यंग साथियों के साथ बहुत अच्छे रंग से संपाधित किया जा रहा है, बहुत ही अच्छा है क्योंकि हम लोग क्या पढ़ाई में बजी हो जाते हैं तो हम लोगों को खेलने का इतना टाइम ने मिलता है, लेकिन यह सब होता है, स्पोर्ट्स वगर होता है, तो ठीक है, इससे एक यह मैसेज भी जाता है कि पढ़ाई के साथ चाथ पसिकल है बहुत इंपोर्टेंट है, तो हमारे ब्रांच और जब भी स्पोर्ट्स और फेस्ट वगरे जब भी होता है, तो स्टूडेंट्स और अच्छे तरीके से एक दूसरे से मिल पाते हैं, नेटवर्क बनाते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है, कासा हर साल की तरह इस साल भी थ्री डेस का इंडोर प्लस आउट्डोर स्पोर्ट्स आयोजन करवाया है, और कल के दिन में इंडोर गेम्स हुआ था पूरा, उसमें बैड्मिंटन हुआ था सबसे पहले, फिर कहरा हम चैस, चाइनीज चेकर, स्टेबल टाइनीज ये सब वहता, और आज है बॉक्स क्रिकेट कड़े, तो यहां पर बहुत ज्यादा मज़ा आती है यहां पर, हम लोग तो साल भर एक दिन का इंतजार करते हैं, आज का दिन है आज बॉक्स